दोस्तों, नेम चेंज से रिलेटेड मुझे एक क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में काफ़ी बार पूछा गया है कि क्या मैं अपना सरनेम भी चेंज कर सकता हूँ। इससे रिलेटेड एक और कन्फ्यूज़न भी लोगों के मन में ये होती है कि कोई व्यक्ति अपने नाम के आगे वही सरनेम यूज़ कर सकता है जो उसके पेरेंट्स में से कोई पहले लगाता हो, इसके अलावा कोई और सरनेम यूज़ नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर आपको कोई ऐसा सरनेम यूज़ करना है जो आपके पेरेंट्स में से पहले कोई यूज़ ना कर रहा हो तो आपको क्या करना होगा, तो इस वीडियो में इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जैसे आप अपना कोई भी फर्स्ट नेम चेंज कर सकते हैं, वैसे ही आप अपना सरनेम भी अपने पसंद का यूज़ कर सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का कोई रोक नहीं है, बस इसके लिए थोड़ा सा रिक्वायरमेंट जो है वो चेंज हो जाता है। पहली बात तो ये कि अगर आपको अपना सरनेम चेंज करना है तो आपको सेंट्रल गैजेट में ही पब्लिश करवाना चाहिए। और दूसरी बात यह कि सरनेम में चेंज के लिए भी प्रोसीजर वही होगा जो नॉर्मल नेम चेंज के लिए होता है। अंतर केवल यही होगा कि जो एफिडेविट आप तैयार करवाते हो उसको नेम चेंज के मैटर में तो आप नोटरी से अटेस्टेड करवाते थे, लेकिन अगर आप सरनेम चेंज करवा रहे हैं और ऐसा सरनेम आप यूज़ कर रहे हैं जो आपके पेरेंट्स में से कोई ना लगा रहा हो, तो आपको एफिडेविट या जो भी अंडरटेकिंग फॉर्म है उसको मजिस्ट्रेट लेवल के अधिकारी से अटेस्टेड करवाना होगा। आपको मजिस्ट्रेट लेवल के ऑफिसर से अटेस्टेड करवाने के लिए आपको जो ओरिजिनल एफिडेविट की एक फ़ोटोकॉपी और एप्लीकेशन साथ आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। और जो एप्लीकेशन में आपको लिखना होगा वो नॉर्मल ये लिखना होगा कि आप अपना जो सरनेम है वो चेंज करवाना चाह रहे हैं और आपको इससे रिलेटेड गैजेट में पब्लिकेशन करवाना चाहते हैं। इसके लिए आपको एफिडेविट अटेस्टेड करवाना की ज़रूरत है। ऐसे में एप्लीकेशन और एफिडेविट की फ़ोटोकॉपी मजिस्ट्रेट अपने ऑफिस में रिकॉर्ड के रूम में रख ली जाती है और जो आपका ओरिजिनल एफिडेविट होता है उसको अटेस्टेड करके आपको वापस लौटा दिया जाता है, जो आप अपने बाकी डॉक्यूमेंट्स के साथ गैजेट पब्लिकेशन के लिए भिजवा सकते हैं। हालांकि मजिस्ट्रेट कोई भी हो सकता है, जैसे तहसीलदार, एसडीएम या फिर डीएम। दोस्तों, वैसे इसमें बाकी का प्रोसेस वही सेम रहता है जो आप नॉर्मल नेम चेंज के लिए होता है। नेम चेंज की कंप्लीट प्रोसेस पर मैंने ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट बना रखा है, इसको आप जाके देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसका लिंक दे दिया है, वहां जाके आप इसको देख सकते हैं। अगर आप प्रॉपर लीगल प्रोसेस को फॉलो करें तो आप इजीली अपना सरनेम भी चेंज करवा सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी एक छोटी सी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, मिलते हैं आप अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।